तो अब हम भाटी जी ऑल ओवर क्लास हम करेंगे हड़प्पा उत्तर, यानी कि हड़प्पा के बाद पश्चिमी, पूर्वी और मध्य भारत की ताम्रपाषाण युगीन संस्कृतियाँ के बारे में। उसके बाद हम दक्षिणी भारत की करेंगे, ठीक है ना?
Yes sir.
तो ईसा की दूसरी और प्रथम सहस्राब्दी ईसा पूर्व के दौरान कई स्थानीय ताम्रपाषाण आरंभिक खेतिहर संस्कृतियाँ मौजूद थी। ध्यान रखना, ताम्रपाषाणिक संस्कृतियाँ मैक्सिमम खेती कृषि आधारित संस्कृतियाँ थी।
Yes.
दूसरा, ये संस्कृतियाँ ग्रामीण बस्तियाँ थी, उनमें कई तत्व समान थे, जबकि हड़प्पा सभ्यता जो थी वो नगरीय सभ्यता थी। यानी यूँ समझ लीजिए कि हड़प्पा के पतन के बाद लोग किस रूप में रह रहे थे, उनका कुछ आईना आपको यहाँ मिल सकता है, ठीक है ना।
Yes.
उन सभी संस्कृतियां में लाल एवं काले रंगे हुए, लाल और काले रंगे हुए बर्तना का प्रयोग करते थे और सिलिकामय ब्लेड और पत्थर का अत्यधिक विकसित उद्योग था उनके पास। ताम्र जानकारी इस समय थी, लेकिन चूंकि धातु प्रचुर मात्रा में नहीं थी ताम्र,
Yes.
अतः इनका इस्तेमाल सीमित पैमाने पर ही होता था। नो डाउट सिंधु घाटी सभ्यता में भी, हड़प्पा सभ्यता में भी सीमित मात्रा में ही होता था। बस्तियां की संरचना गोल एवं आयताकार झोपड़ियां से होती थी। कई स्थानों पर पुतली आवास के भी प्रमाण मिले हैं। अर्थव्यवस्था खेती और पशुपालन पर आधारित थी। इन संस्कृतियां के नाम उनके विशेष क्षेत्र के नाम पर रखे गए हैं, जो मैंने पहले कुछ देखा था, जैसे कायत संस्कृति
Yes sir.
2000 से 1800 ईसा पूर्व, आहाड़ बनास संस्कृति 2000 से 1400 ईसा पूर्व, सवालादा, बाद में हम इसका एरिया पूरा बता दूंगा, सवालादा संस्कृति 2000 से 1800 ईसा पूर्व, मालवा संस्कृति जो मध्य भारत में 1700 से 1200 ईसा पूर्व और महाराष्ट्र में 1700 से 1400 ईसा पूर्व।
Yes
प्रभास 1800 से 1500 ईसा पूर्व, रंगपुर चौदह सौ से 700 ईसा पूर्व, चिरांद 1500 से 700 ईसा पूर्व। चलिए, महाराष्ट्र की तापी घाटी में, ताप्ती नदी, ठीक है ना, में उत्तर हड़प्पा सभ्यता की 50 गैर नगरीय बस्तियाँ मिल चुकी है और दैमाबाद की खुदाई से पता चला है कि उत्तरकालीन हड़प्पा के लोग दक्षिण की ओर प्रवरा घाटी यानी महाराष्ट्र की ओर बढ़े गए। दैमाबाद। कायत संस्कृति का नाम कायत, जो उज्जैन के पास है, चंबल नदी की एक सहायक नदी है काली सिंध के तट पर स्थित है कायत एक स्थान, उसके नाम पर रखा गया है कायत संस्कृति। आहाड़ अथवा बनास संस्कृति का नाम बनास नदी के आसपास रखा गया है। इसका विशिष्ट क्षेत्र आहड़ है जो उदयपुर में है। दक्षिणी पूर्व राजस्थान में बनास और बेड़च घाटियाँ में इस संस्कृति की 50 से अधिक बस्तियाँ पाई गई। सवालदा संस्कृति का नामकरण सवालदा, धुलिया जिला महाराष्ट्र। सवालदा संस्कृति कहाँ है आपको? महाराष्ट्र। बस्ती के नाम पर हुआ है। यद्यपि यह संस्कृति अधिकतर तापी घाटी तक ही सीमित है, लेकिन दैमाबाद से मिले परमाणा से इस संस्कृति के प्रवरा घाटी तक पहुँचने के संकेत मिलते हैं, कर्नाटक तक। मालवा संस्कृति नर्मदा नदी के तट पर महेश्वर एवं नवादा टोली, महेश्वर एवं नवादा टोली निमार जिला मध्य प्रदेश की खुदाई के दौरान पर, प्रकाश में आया। मालवा संस्कृति, महेश्वर और नवादा टोली। चूंकि इस संस्कृति की अधिकतर बस्तियाँ मालवा क्षेत्र के अंतर्गत प्रकाश में आई है, इसलिए इस संस्कृति का नाम मालवा संस्कृति रखा गया। लगभग 1600 ईसा पूर्व के दौरान मालवा के लोग महाराष्ट्र की तरफ बढ़ना शुरू हुए गए और तापी, गोदावरी और भीमा नदी घाटियाँ में इनकी बस्तियाँ प्रकाश में आई। महाराष्ट्र में प्रकाश, धुलिया जिला, दैमाबाद, अहमदनगर, इनामगांव, पुणे सबसे बड़ी बस्तियाँ थी। प्रभास और रंगपुर संस्कृतियाँ क्रमशः प्रभास पटन और रंगपुर गुजरात के क्षेत्र के नाम से जानी जाती। जोरवे संस्कृति की विशिष्ट बस्ती जोरवे संस्कृति समझ लिया।
चौरस
विशिष्ट संस्कृति महाराष्ट्र स्थित जोरवे अहमदनगर जिला है, ठीक है ना। प्रकाश दैमाबाद और इनाम गांव में मालवा संस्कृति के बाद जोरवे संस्कृति विस्तृत रूप से फैली। यानी दैमाबाद, इनाम गांव, वहां मालवा संस्कृति, मालवा संस्कृति के बाद जोरवे संस्कृति।
चौरस
पाषाण और तांबे का प्रयोग करने वाले इन कई समूहों की जानकारी पूर्वी भारत से भी मिलती है। उत्तरी बिहार में चिरांद नामक स्थान पर एक प्राचीन ग्रामीण बस्ती के अवशेष मिले हैं। यहाँ के लोग मिट्टी से थापे हुए बांस के घर से, मिट्टी से थापे हुए बांस के घर में रहते थे। उनका प्रमुख भोजन चावल और मछली था तथा ये लोग जंगली जानवरों का शिकार भी करते थे। ये लोग भी काले और लाल रंग के मिट्टी के बर्तनों का प्रयोग करते थे। इसी प्रकार कुछ बस्तियां गोरखपुर के सहगोरा उत्तर प्रदेश में, गया के सोनपुर बिहार नामक स्थान पर भी मिले। यहाँ के लोग गेहूं और जौ की खेती करते थे। बंगाल के बुर्दवान जिले में पंडू रजर डीबी, पंजू पंडू रजर डीबी और मिदनापुर जिले में माहिष दाल नामक स्थान पर पूर्वी की तरह बस्तियां के संकेत मिलते हैं। ये सारी बस्तियां जो पूर्व की ओर मिली हैं पंद्रह सौ से सात सौ पचास ईसा पूर्व की प्रतीत होती है। अब आपको ये चीज समझना है, मैं आपको थोड़ा सा ध्यान देंगे आप। लगभग लगभग आप सारे स्थान जान गए होंगे। जैसे मैं आपको एक मैप में बताने का प्रयास करता हूँ। ये नर्मदा नदी हम मान लेते हैं, और ये तापी नदी मान लेते हैं, ठीक है ना।
yes sir.
और ये कृष्णा की सहायक नदी भीमा हो जाएगी, फिर ये नदी हो जाएगी। अब जैसे देखिए रंगपुर आपको मिलेगा यहाँ, यहाँ रंगपुर मिल जाएगा, ये प्रभास पाटन यहाँ मिल जाएगा, ठीक है ना।
Yes sir.
और फिर आप देखेंगे नवदा टोली, ये नवदा टोली, ठीक है।
Yes sir.
यहाँ नवदा टोली है, फिर यहाँ आपको प्रकाश, ये सावानादा, ठीक है ना।
Yes sir.
फिर यहाँ आपको दैमाबाद मिल सकता है, फिर यहाँ नेवासा मिल सकता है, ठीक है ना, ये ध्यान रखेंगे।
Yes.
फिर यहाँ चंदोली मिल सकता है, फिर यहाँ आपको इनाम गांव, ये महाराष्ट्र के सारे क्षेत्र है। फिर यहाँ सोनगांव, ये इनाम गांव और ये सोनगांव, ठीक है ना।
Yes.
तो आपको इन चीज़ों को थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे। अब इन संस्कृतियां के बाद आपको कुछ सीखना है, वो यह है कि अब बहुत सारे स्थल मिल जाएंगे आपको, कायता संस्कृति, ये सारे पहचाने हुए लगते हैं आपको, ठीक है ना।
Yes sir.
अब इन संस्कृतियों को, सारी संस्कृतियों को अपन साथ देखते हैं। एक तो आपका पर्सन, एक तो आप इस चीज़ को, इस वीडियो को पॉज कर करके आप एक लिखने का प्रयास करें, ताकि क्या आपको पता चल जाएगा कौन सा स्थान कहाँ है। एक मैप का ज़रूर यूज करें, ठीक है ना। अब इन सारी संस्कृतियां की पहचान, ताम्रपाषाण युगीन संस्कृतियां हैं, ये तो बस ध्यान में है। तो इनके सारे बर्तना के बारे में, गहरी भूरी डिजाइन में चित्रित मोटी तथा गहरी लाल धारे वाले मर्तबान, लाल रंग से चित्रित हल्के भूरे मर्तबान, ठीक है ना। हल्के ये मर्तबान इलीट क्लास के हैं, मतलब काफ़ी सफाई वाले हैं। बगैर धारी वाले खरोंचे गए मर्तबान, गहरी मोटी लाल धारी वाले, अधिकतर बर्तना का आधार गोल है। गोल आधार हड़प्पा पूर्व, हड़प्पा पूर्व संस्कृति है, सौती संस्कृति ध्यान रखना। सौसी संस्कृति को आप समझेंगे ऐसे कि राजस्थान और घग्गर घाटी के विभिन्न क्षेत्रों में फैली गई है।
ये हड़प्पा पूर्व संस्कृति है। तो प्रश्न ये भी पूछा जा सकता है कि सौती संस्कृति, तो राजस्थान, घग्गर घाटी, यहाँ के बर्तन कालीबंगन के पूर्व हड़प्पा बर्तना के स्वरूप है। तो अब यहाँ सौती संस्कृति, यहाँ जैसे एक सौती संस्कृति, कायस्थ संस्कृति, तो सौती संस्कृति हड़प्पा पूर्व की है, कायस्थ संस्कृति हड़प्पा बाद की है। ये चीजें आपको ध्यान में रखेंगे, ठीक है। सौती संस्कृति, बनास संस्कृति, इसमें भी आप में ध्यान में रखेंगे। यहाँ से आपके भाई आप नेट जेआरएफ या लेक्चरशिप की तैयारी कर रहे हो तो यहाँ से सवाल आपको काफी डीपली आ सकते हैं।
Yes.
आहड़ के बर्तन में सात प्रकार के मर्तबान पाए गए हैं, आहड़ के बर्तन, ठीक है ना। तो किस ताम्रपाषाणिक संस्कृति में सात प्रकार के मर्दवान पाए गए हैं? आहड़ संस्कृति, Note में आहड़, लेकिन इसमें मुख्यतः सफेद चित्रित काले लाल मर्दबान है।
Yes sir.
सवालादा संस्कृति जानते हैं इसका स्थल तो आप की विशेषता यहाँ के लाल पर काले चित्रित बर्तन हैं, जिनको प्राकृतिक प्राणियां जैसे चिड़िया, जानवर और मछलियां के चित्र बनाकर सुसज्जित किया गया था। मालवा के मर्दवान कुछ हद तक खुरदरे हैं, ठीक है। इन पर मोटी हल्की भूरी धारी है जिस पर काले तथा गहरे भूरे रंग से डिजाइन। प्रभास और रंगपुर दोनों के मर्दवान हड़प्पा के लाल पर काले चित्रित मर्दबान के स्वरूप है, लेकिन चूंकि इनको चमकाया भी गया गया और इसलिए इनको चमकदार लाल मर्दबान बोलते हैं, ठीक है ना। तो किस ताम्रपाषाण संस्कृति में चमत्कार लाल मर्दबान पाए गए हैं? फिर जोरवे मर्दबान जो काले पर लाल पर काले चित्रित है। इन अन्य बर्तनों के अलावा भी बहुत सारे बर्तन हाँ लेकिन मौजूद है, अधिकतर लाल और दूसर है और हाथ से बनाए हुए हैं, ठीक है ना। इन संस्कृतियों में सामान्यतः बर्तन प्याले, अंदर की ओर धसती हुई गोल गर्दन वाली गोलाकार मर्तबा, आप समझ रहे होंगे भाई, जैसे अंदर की ओर धसी हुई, ठीक है, दस्ती, हाँ, तस्त्रियां लोटे।
Yes sir.
मालवा के बर्तना के विशेष लक्षण ठोस आधार वाले छोटे छोटे गिलास, समझ में आ रही है। अब मालवा में क्या पर विशिष्ट क्या है? गिलास।
ठोस आकार के, मतलब पेंदा बहुत ज्यादा है,
Yes sir.
ठीक है ना। और फिर जोरवे संस्कृति के विशिष्ट बर्तन है कैटिनेटेड प्याले, चौड़ी मुंह वाले टोंटीदार जार, जोरवे संस्कृति की टोंटीदार जार और गोल कलश, इस चीज का ध्यान रखना। अब अर्थव्यवस्था के बारे में बात करें तो ताम्रपाषाण संस्कृतियां की हम बात करें तो जिन फैली हुई है अधिकतर काली कपास उगाने के लिए उपयुक्त मिट्टी है। आप देख लीजिएगा मालवा संस्कृति, कायस्थ संस्कृति, बनास संस्कृति, ठीक है ना, जोरवे संस्कृति, यानी कि महाराष्ट्र गुजरात का वो एरिया यानी और मालवा क्षेत्र, ये काली कपास वाली मिट्टी है। यहाँ मौसम अर्ध शुष्क तथा वर्षा औसत 400 से 1000 मिलीमीटर तक। इन ताम्र पाषाण युगीन अर्थव्यवस्था जो थी वो खेती और पशुपालन पर आधारित थी। कुछ क्षेत्रों में जंगली जानवरों तो मछली आदि जैसे अन्य भोजन के स्रोतों पर निर्भरता के प्रमाण मिलते हैं, जैसे चिरांद। कुछ क्षेत्रों से खुदाई में प्राप्त बीजों के कार्बन युक्त अवशेषों से, आपको मैं बता दूं कि बीज कभी भी बिना कार्बन युक्त नहीं मिल सकते। बिना बीज को अगर कार्बनीकरण नहीं हुआ है तो फिर वो अंकुरित हो जाएगा या सड़ गल जाएगा। यहाँ से कृषक समुदायों द्वारा विभिन्न प्रकार की फसलें उगाने के प्रमाण मिलते हैं। जो गेहूं, धान, बाजरा, ज्वार, मसूर, फलियां, मटर, काला चना और मूंग। अन्य पेड़ जिनकी फलों का उपयोग किया जाता था, जामुन, बहेड़ा, जंगली खजूर और बेर। नॉर्मल है। अब कुछ खास जो है इस काल में जो मुख्य अन्न था, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है। हालांकि जो गेहूं उगाया जाता था, बाजरा, ज्वार, गोद उगाया जाता था, मुख्य अनाज कौन सा था? जौ। इनाम गांव से प्राप्त प्रमाणा से क्रमिक रूप से फसल उगाने, गर्मी और सर्दी की फसल की कटाई और कृत्रिम सिंचाई परंपरा का पता चलता है, ठीक है ना। तो किस हड़प्पो उत्तर ताम्रपाषाणिक संस्कृति में मौसमी फसलें और कृत्रिम सिंचाई के साधना का पता चलता है, ठीक है ना। दूसरा, जोरवे में इनाम गांव के बारे में बात करें जोरवे युग, आपको पता है पहले इनाम गाँव में मालवा युग था, फिर जोरवे युग आता है, ठीक है ना। तो इनाम गाँव में नहर जो 200 मीटर लंबी है, 4 मीटर चौड़ी है, साढ़े तीन मीटर गहरी है, इसका आकार ध्यान रखना। इनाम गाँव में नहर बाढ़ की पानी की दिशा में परिवर्तन के लिए एक विशाल बाँध, बाँध और नहर कहाँ मिले? इनाम गाँव में, जोरवे काल का,
इनाम। Yes sir.
ठीक है ना। फिर इनाम गाँव के समीप वालकी में मिले, वालकी एक जगह है, वालकी में मिले बैल के कंधे की हड्डी से बने अर्ध, अर्ध मतलब हल्का प्रारंभिक रूप मिला है, ठीक है ना। यहाँ बहुत महत्वपूर्ण है ये ध्यान रखना इनाम गाँव।
Yes sir.
ताम्रपाषाण युग के दौरान पालतू पशुओं में गाय, भैंस, भेड़, बकरी, कुत्ता, सुअर, घोड़े, ठीक है ना। पर हम जो हड़प्पा संस्कृति की बात करते हैं वहां घोड़ा कोई नहीं था। और गाय, भैंस और भेड़ बकरियां की हड्डियां अधिकांशतः क्षेत्र में अपेक्षाकृत ज्यादा मिलती है और ये भी पाले, ये ज्यादा पाले जाते थे, ठीक है। हड्डियां पर चोट पड़ने और कटने के निशाना से पता चलता है कि ये पशु भोजन की दृष्टि से काटे गए, यानी कि हड्डियां पर चोट और कटने के स्थान। इन हड्डियां की आयु निर्धारण से संकेत मिलता है कि इसको पशुओं को कम आयु में ही काटा गया है, दो तीन साल राजन काटन खा जाता है। जंगली जानवर मृग, चौसिंगा, नीलगाय, बारहसिंगा, सांबर, चीतल, जंगली भैंस और गेंडे। कुछ क्षेत्र में जंगली मुर्गी, जल मुर्गियां, समुद्री कछुआ और चूहा की भी हड्डियां मिली है। अब देखिएगा, इनाम गाँव में समुद्री मछलियां की भी हड्डियां मिली है, ये इंपॉर्टेंट बात है। तो क्या मतलब हुआ, ये मछलियां कल्याण, कल्याण बंदरगाह अर्थात हमद खाड़ी बंदरगाह जो कि इनाम गाँव के 200 किलोमीटर पश्चिम की ओर स्थित है, प्राप्त की गई होगी। यानी इनाम गाँव जो था, इनाम गाँव आपको महत्वपूर्ण है, ठीक है ना।
Yes sir.
यहाँ समुद्री मछलियां के अवशेष मिले हैं, जबकि समुद्र से 200 किलोमीटर दूर है, तो अर्थात यहाँ व्यापार से लाया गया होगा। पालतू और जंगली दोनों प्रकार की पशुओं की झुलसी हड्डियां का प्राप्त प्राप्त होने से ये तो पता चलता है पशुओं का मांस सेक कर खाया जाता था, आग में पका कर। अब खाया कैसे जाता था ये उनका जाने।
फिर गृह निर्माण के बारे में देखें तो मिट्टी की दीवारें तथा छप्पर की छत्ता वाले आयताकार और गोलाकार घर इन संस्कृतियों में सामान्य है। यद्यपि विभिन्न क्षेत्रों में घर के आकार में भिन्नता, कहीं छोटा और कहीं बड़ा। सवालादा संस्कृति में अधिकतर घर आयताकार और एक कमरे वाले हैं, लेकिन कुछ घरों में दो या तीन कमरे हैं। आहाड़ के लोग पलमा पत्थरों की शिलाओं पर आधारित घर बनाते थे, यानी बड़े बड़े पत्थरों के घर। इन शिला पर मिट्टी और मिट्टी की ईंटों की दीवारें बनाई जाती थी और इन्हें स्फटिक की रोड़ी से सजाया जाता था। फर्श तपाई मिट्टी तथा मिट्टी में नदी के कंकड़ मिलाकर तैयार किया जाता था। यानी कि आहाड़ में पत्थरों के घर मिलते थे। आहाड़ के घरों का आकार seven into five into three into three metre होता था। यहाँ मिले सबसे बड़ा घर का आकार दस मीटर से अधिक लंबा है। बड़े घरों में विभाजन दीवारें, चूल्हे तथा रसोई में चक्कियां भी होती थी। मालवा की बस्तियां जैसे नवदा टोली, प्रकाश दैमाबाद और इनाम गांव काफी बड़ी थी। इनाम गांव में मिले प्रमाण से संकेत हैं कि इन बस्तियां बनाने का काम योजनाबद्ध तरीके से होता था। इनाम गांव में मिले लगभग 20 घरों से अधिकतर पूर्व पश्चिमी दिशा में नियोजित थे। पूर्व पश्चिम। यद्यपि ये घर एक दूसरे से काफी निकट बनाए गए हैं, लेकिन इनके बीच एक दो मीटर की दूरी अवश्य रखी जाती थी, जो संभवतः गली के रूप में इस्तेमाल हो सकता था। इनाम गांव में मिले इन घरों का आकार काफी बड़ा, सेवन इंटू फाइव मीटर और आयताकार। इनमें विभाजन करती दीवारें, घर की दीवारें मिट्टी की बनी हुई जो काफी नीची है और इनकी छतें ढलुआ है। घर के अंदर आग जलाने के लिए गोलाकार गड्ढे हैं जिनके किनारे ऊपर उठे हुए हैं तवो रखने वास्ते, यानी आग पर नियंत्रण। अब नवदा टोली, मैंने आपको बताया था इनाम गांव, नवदा टोली ये मालवा संस्कृति के स्थल भी है और जोरवे संस्कृति के स्थल भी है।
Yes sir.
नवदा टोली के घरा में रसोई के अंदर एक मुंह और दो मुंह वाले चूल्हे है, चूल्हे ये ये ध्यान रखना। नवदा टोली।
Yes sir.
अनाज का भंडारण गहरे बने अन्न भंडारण गड्ढा, यानी कि गड्ढे बने हुए थे उन गड्ढा में, नवदा टोली में गड्ढा में बने हुए बड़े बड़े जो गड्ढे बने हुए थे उसमें अनाज सुरक्षित रखे थे, ठीक है ना। फिर अपन कुछ इन नवदा टोली, तो आपको एक चीज तो हमेशा ही ध्यान रखनी है, नवदा टोली और इनाम गांव, ठीक है ना, इन चीजों को ध्यान में रखेंगे।
Yes sir.
और घर जो थे नवदा टोली में काफ़ी बड़े हैं।
जी।
अब जोरवे संस्कृति, जोरवे संस्कृति वही क्रम से है, दैमाबाद और इनाम इनाम गाँव में मिलेगी, ठीक है ना।
यस।
जोरवे संस्कृति जिसे अब 200 से अधिक क्षेत्र प्रकाश में आ चुके हैं, इनमें से अधिक अधिकतर एक से चार हेक्टेयर के बीच गाँव को श्रेणीबद्ध किया जा सकता है कि मुख्य विशेषता यहाँ के प्रत्येक क्षेत्र में एक एक बड़े ये मतलब के इनाम में इनाम गाँव के बारे में बात कर रहा था। एक बड़े केंद्रीय क्षेत्र पाया गया है। ये केंद्र प्रकाश, दैमाबाद, इनाम गाँव है, जो क्रम से ताप्ती, गोदावरी और भीमा की घाटियाँ में है। दैमाबाद जोरवे संस्कृतियाँ में सबसे बड़ी बस्ती थी जो लगभग 30 हेक्टेयर में फैली थी। दैमाबाद ध्यान रखना, जबकि प्रकाश और इनाम गाँव भी पाँच पाँच हेक्टेयर में फैले हुए थे। तो जोरवे संस्कृति का सबसे बड़ा स्थल इनाम गाँव।
नाम।
इनाम गाँव में जोरवे की बस्ती की महत्वपूर्ण विशेषता ये है कि दस्तकारा जैसे कुमार, सुनार, हाथीदांत के शिल्पकार आदि के घर मुख्य निवास क्षेत्र के पश्चिमी सीमा की ओर होते थे। जोरवे में दस्तकार और शिल्पकारों के घर पश्चिम की ओर और समृद्ध किसान केंद्र भाग में और दस्तकारा के घरों का आकार समृद्ध किसाना के घरों की अपेक्षा छोटा होता था। समझ में आ रहा है? घर बनाने के स्थान और आकार के आधार पर समाज में दस्तकारा के निचले सामाजिक स्तर की जानकारी मिलती है। यानी कि दस्तकार शिल्पकार जो थे वो सामाजिक रूप से निचला स्तर था, वो बस्ती के पश्चिम की ओर और मध्य भाग केंद्र की, की ओर जो बस्तियाँ थी वो बड़े बड़े किसाना की थी और उनके घर भी बड़े होते थे। कुछ ताम्र पाषाण संस्कृतियाँ के चारों ओर किलेबंदी भी की गई है। उदाहरण के लिए मालवा संस्कृति की एरान और नगदा और जोरवे संस्कृति का इनाम गाँव में पत्थर के रोड़ा युक्त बुर्ज युक्त मिट्टी की दीवार और बस्ती के चारों ओर खुदे हुए गड्ढे मिले हैं। तो अब प्रश्न आपके दिमाग में आ जाना चाहिए, मालवा संस्कृति के किन स्थलों पर किलेबंदी की गई है? दूसरा प्रश्न आ सकता है, जोरवे संस्कृति के किस स्थान पर किलेबंदी की गई है? ठीक है ना।
अब जोरवे में आपको पता है कि भाई के यहाँ जो है पूर्व जोरवे, जैसे इनाम गांव में जो बस्तियां मिलती हैं, जो पूर्व जोरवे संस्कृति में आ, मतलब कि मकान इतने अच्छे नहीं है जितने पश्चात जोरवे में है, ठीक है। या यूं ना ना या यूं कहते हैं कि सॉरी, मतलब पूर्व जोरवे संस्कृति में अच्छे मकान है, पश्चात उसके बाद धीरे धीरे मकान पिछड़ने लगे, यानी कि अर्थव्यवस्था उजड़ने लगी, ठीक है ना। भंडारण जगह चार पतरा पर रखा है, चौपाया भंडारण का जार भी उपलब्ध होता है। मतलब या तो भंडारण गड्ढे में किया जाता था या चार पैरा पर बड़ा यूं मिट्टी का बनाकर वो कोठी बना दी जाती। तो इन तमाम प्रमाण पत्र से आपके पूर्वकालीन जोरवे से उत्तरकालीन जोरवे में इस प्रकार का परिवर्तन वर्षा की दर में कमी आने के परिणाम स्वरूप खेती का पतन होने के कारण हुआ है, ठीक है ना। यानी कि जोरवे संस्कृति का नष्ट क्यों हुआ है? खेती के पतन होने का कारण। पश्चिमी और मध्य भारत में खोजबीन से पता चला है कि दूसरी सहस्राब्दी ईसा पूर्व के अंतिम चरण में इस क्षेत्र में मौसम में भारी परिवर्तन आने के कारण पूरा क्षेत्र खुश्क होने लगा। परिणाम स्वरूप लोगों को बाध्य होकर अर्ध खानाबदोश जीवन की ओर लौटना पड़ा। निष्कर्ष कैसे कि विभिन्न इस तरह से प्राप्त पशुओं की हड्डियां की प्रतिशत मात्रा के आधार पर निकाला जाता है। जोरवे युग में जलवायु में शुष्कता बढ़ने के कारण कृषि का ह्रास हुआ और कृषि आधारित अर्थव्यवस्था भेड़ बकरी पालन पशु आधारित अर्थव्यवस्था में परिवर्तित हो जाता है। यहाँ आपको महत्वपूर्ण चीजें नोट करनी है, वो ये कि जोरवे संस्कृति जब विकसित अवस्था में थी तो घर बड़े थे, उत्तर में छोटे होने लग गए। जोरवे संस्कृति में जब विकसित अवस्था में थी तो अनाज भंडारण गड्ढा में खोद कर किया जाता था और बाद में कोठिया में किया जाने लगा। तो जाहिर सी बात है, कम अनाज है तो बर्तन में रखा जा सकता है और बड़ा है तो गड्ढा खोद कर बनाया जा सकता है, ठीक है ना। जाहिर सी बात है, शुष्कता बढ़ गई थी जोरवे संस्कृति और कृषि संस्कृति से पशुपालन की ओर अर्ध खाना बदोश संस्कृति बन गई थी। इन सभी संस्कृतियों से हमने जो पढ़ा, मालवा, जोरवे, कायथ, पत्थर के ब्लेडा, पत्थरा के उद्योग, स्फटिक, चकमकी, हकीक, सिलिकामय पत्थरा पर आधारित थे, ठीक है ना। औजारा में समानांतर किनारे वाले फलक, ठीक है ना। और कुंठित, कुंठित का मतलब जैसे यूं यूं कांटेदार, दंतुर फलक, चाकू, नवचंद्राकार, नवचंद्राकार यानी कि बीच का चाँद, तिकोने, समलंबकार औज़ार, इन सब फलकाओं और औजारा में कुछ धार पर चमक है।
नवचंद्रका
इसका अर्थ हुआ कि औज़ार फ़सल की कटाई के काम में आते थे। पालिश की गई पत्थर की कुल्हाड़ियाँ जो कि विशिष्ट रूप से कर्नाटक और आंध्र के नवपाषाण युगीन संस्कृतियाँ संबंध है, कुछ क्षेत्रों से प्राप्त हुई, यद्यपि उनकी संख्या अधिक नहीं है। ताम्र वस्तुओं में चपटी कुल्हाड़ियाँ अर्थात काटने के उत्तल धार वाली कुठारें, तीर के फाल और बर्छे के फाल, छेनियाँ, मछली के कांटे, ठीक है, तलवार, फलक, चूड़ियाँ, अंगूठियाँ और मालाएँ। कायत में कायत में मिली, कायत कहाँ है? उज्जैन के पास जगह है, काली सिंध नदी के किनारे। एक बर्तन में तांबे की 28 चूड़ियाँ मिली है, ठीक है ना।
यस सर
तो कायत में 28 तांबे की चूड़ियाँ मिली है। इससे, इस फैक्ट से संबंधित कोई सवाल आ सकता है।
yes sir
कुल्हाड़ियाँ जैसी कुछ वस्तुएँ गढ़ी जाती थी, परंतु अन्य वस्तुएँ हथौड़ा से पीट कर निरूपित की जाती थी, ठीक है ना। कायत संस्कृति से संबंध एक बर्तन में सेल खड़ी के चार हजार, चालीस हजार छोटे छोटे मनका की एक कंटी मिली है कायत संस्कृति से। इनाम गाँव में सोने और हाथी दांत के मनके, सोने की एक कुंडलित आकार वाली कान की बाली और ताम्र की पहचान प्राप्त हुई है। तो इसका मतलब इनाम गाँव बहुत विकसित गाँव था, ठीक है ना। अब प्रश्न यह आता है कि ताम्र पाषाण युगीन संस्कृतियाँ में किस स्थल से, ठीक है ना, सोने और हाथी दांत के मनके प्राप्त हुए हैं। हालाँकि इनमें से अधिक क्षेत्र में मिट्टी की बनी हुई वस्तुएँ प्रचुर मात्रा में मिली हैं। ये वस्तुएँ मानवीय और पशुओं की मूर्तियाँ के रूप में हैं और प्रारंभिक शैली के सांड कायत के ताम्र पाषाण स्तर से मिले। इनमें कुछ में स्पष्ट कुकंद है, कुछ की सींगें पीछे की ओर मुड़ी हुई है तथा कुछ की सींगें आगे की ओर समतलीय रूप से निकली हुई है। इन ताम्र पाषाण क्षेत्रों के अधिकतर क्षेत्रों में मिट्टी के बने सांडा के पाए जाने का पता चलता है कि सांड पूजनीय पशु था। ताम्र पाषाणी संस्कृतियां, सभी संस्कृतियां की सबसे बड़ी विशेषता सांड पूजनीय पशु था।
जी था।
चलिए, इसके अलावा दैमाबाद में ठोस ढली हुई वस्तुएं मिली है, जैसे हाथी सबसे भारी यानी 25 सेंटीमीटर ऊंचा है, 27 सेंटीमीटर लंबा है तथा ताम्र के आधार पर जिसे नीचे गुरिये के समान चार कोष्ठ बना रखे हैं, हाथी मिला है। गेंडा ये कुछ छोटा है, ठीक है ना। तो हाथी गेंडा ये ये दैमाबाद में जोरवे युग में सवार सहित दो पहियों वाला रथ, ध्यान रखना, और भैंस, ये संस्कृतियां मिली है, इस चीज का आप ध्यान रखेंगे। चलिए, दैमाबाद के भंडार की ताम्र की तुलना की खुदाई में अन्य ताम्र वस्तुओं से की जा सकती है। उस धातु के स्पेक्ट्रोमेट्रिक विश्लेषण से पता चलता है कि इसमें टीन अथवा कोई अन्य धातु की मिलावट नहीं की गई है। एक मत के अनुसार दैमाबाद के भंडार का उत्तरी काले भंडार का काल उत्तरकालीन हड़प्पा काल है। इन अन्य मत के अनुसार तकनीक के आधार पर इनका काल कलूर भंडारा वाला काल से हो सकता है। डजेंट मैटर, बस आपको जो ध्यान में रखना है वो आपको इतना ही रखना है कि यहाँ दैमाबाद में जो चार मूर्तियां प्रतीत हुई मिली है बड़ी बड़ी, ये आपको प्राप्त ध्यान में रखनी है।
Yes sir.
ठीक है। अब इनके धर्म और विश्वास के बारे में बात करते हैं तो देवियाँ, ताम्र पाषाण युग के समुदाय के लोगों में देवियां और में विश्वास और उनकी पूजा के प्रमाण नारी प्रतिमाओं के पाए जाने से प्राप्त होते हैं। नारी प्रतिमाएं सर्वाधिक प्राप्त हुई है और आप खुद जानते हैं कि हड़प्पा सभ्यता में भी नारी प्रतिमाएं सर्वाधिक प्राप्त हुई, ठीक है ना। दूसरी सहस्त्राब्दी ईसा पूर्व नेवासा में, ठीक है ना, एक बड़े आकार की नारी प्राप्त हुई है बगैर किसी विशिष्ट लक्षणा के, ठीक है। और इनाम गांव में भी इस प्रकार की मिट्टी की प्रतिमाएं मिली है। इनाम गांव में एक आरंभिक जोरवे घर की खुदाई में देवी पूजा के प्रमाण मिले हैं। देवी पूजा, जाहिर सी बात है भी नारी की मूर्तियां मिली है तो देवी पूजा होगी, ये हम हड़प्पा काल में भी देख चुके हैं।
Yes.
यहाँ पर एक कोने में फर्श के नीचे दबा अंडाकार मिट्टी का पात्र ढक्कन सहित मिला है। इस पात्र के अंदर नारी प्रतिमा मिली है जिसके स्तन बड़े और लटके हुए, साथ में एक सांड की मूर्ति भी मिली है, ठीक है ना। यहाँ एक इनाम गांव में क्या मिला? पात्र के अंदर नारी की प्रतिमा इनाम गांव में।
तो यहाँ सांड और नारी की प्रतिमा पात्र में मिली है तो एक्चुअली में नारी प्रतिमाओं को उर्वरकता की देवी के रूप में पूजा के संकेत मिलते हैं। ठीक है ना? या एक मत के अनुसार शाकंभरी की पूर्व माता, शाकंभरी आप जानते हो ना, साग सब्जी की माता शाकंभरी माता, ठीक है ना, जो सूखे से छुटकारा दिलाने के लिए पूजा की जाती थी। देवता के बारे में बात करते हैं कि ताम्रपाषाणिक संस्कृतियों में पुरुषों की प्रतिमाएं कम है। इनाम गांव में मिट्टी के दो पुरुष प्रतिमाएं मिली है, ठीक है ना। और एक चित्रित जार मिला है मालवा काल का, इस, ठीक है। ऊपर भाग में एक चित्र बना जिसमें एक मानवीय आकृति टहनिया का वस्त्र पहने हुए एक शेर पर बैठा है। कहाँ मिला है? इनाम गांव।
इनाम।
यानी कि आप जो इनाम गांव के बारे में जानकारी प्राप्त कर लेते हैं तो ताम्रपाषाणी संस्कृतियां के बारे में बहुत कुछ जान सकते हैं, ठीक है ना।
सर।
और उसके चारों ओर कुछ निश्चित शैली में ढले हुए पशु जैसे सांड, हिरण, मोर आदि खड़े हैं। निचले भाग में छलांग लगाते चीते, तेंदुए भी निश्चित शैली में ढले हुए हैं। अच्छी तरह से चित्रित करके सजाई गई तस्तरी भी संभवतः कर्मकांडीय प्रयोगों में होती होगी। इसी प्रकार का दैमाबाद से प्राप्त ठोस ताम्र हाथी और भैंस की प्रतिमाएं आदि भी धार्मिक महत्व रखते होंगे। हमने दैमाबाद में किया था प्रतिमा के बारे में। अब मृतकों को दफना की परंपरा के बारे में देखते हैं। वयस्क और बच्चे दोनों को उत्तर दक्षिणी दिशा में दफनाए जाते थे। सर उत्तर की ओर, पैर दक्षिण की ओर। वयस्क अधिकतर लिटाकर दफनाए जाते थे, जबकि बच्चे कलशा में दफनाए जाते थे। ये ध्यान रखना। ये कलश कभी एक, अधिकतर दो होते थे, जिनका मुंह चौड़ा, जिनका मुंह जोड़कर उन्हें गड्ढे में लिटा दिया जाता था। छोटा बच्चा होता तो एक में, बाकी जैसे कि यूं हम यहाँ मुंह जोड़ दिया तो ये बड़ा हो गया तो पूरा बच्चा आ गया, ठीक है ना। फिर दोनों ही गड्ढे खोदकर दफनाए जाते थे जो घर के फर्श में खोदे जाते थे। समझ में आ रही नहीं आ रही? बच्चों को मतलब कहाँ दफनाया जाता था?
घर के फर्श।
फर्श। कभी कभी घर के आंगन में भी खोद दिए जाते थे, बाहर चौक में। इस संदर्भ में रुचिकर तथ्य यह है, जोरवे युग में वयस्क मृतका के टखना के नीचे का पैर काट दिया जाता था, ठीक है। और मृतका को घर के आते में दफनाने और टखने का नीचे का भाग काट देने की प्रथा संभवतः इस विश्वास की ओर संकेत करती है कि मृतक भूत नहीं बनेंगे। अगर बन भी गया तो टांगड़ा बांट दिया, अब की नहीं कर सके।
घर में दफनाते थे तो टेंशन होती थी, रात को उठ के आ गया तो टांगड़े काट कर दफनाते थे।
हम्म।
वेरी नाइस जोरवे संस्कृति ना। विभिन्न स्थानों पर वयस्क शवदान शवदान में शव के साथ कुछ वस्तुएँ भी रखी जाती थी, जो कि सामान्यतः दो कभी कभी दो से अधिक पात्र होते थे। जोरवे एक में एक शवदान में पंद्रह पात्र रखे गए। मृतका को उनके गहना के साथ भी दफनाया सामान्य था। उत्तर जोरवे युग के एक शवदान में मनुष्य के अस्थि पंजर की गर्दन के निकट एक ताम्र का गहना प्राप्त हुआ है। इसका मतलब वो पहने के हुए दफनाया गया है। इसी युग में दो कलशा में दफनाए गए एक बच्चे के साथ ताम्र का गहना बना। इसी युग में दो कलशा में दफनाए गए एक बच्चे के ताम्र और लाल इंद्रगोप की मनका की क्रम से गुत्थी बारह मनका की भी कंठी मिली है। इनाम गाँव से प्राप्त जोरवे युग के कुछ असामान्य शवदान के तरीका का भी पता चलता है। यहाँ एक चार पाया वाला कलश जो कि गैर तपाई मिट्टी का बना है, इसका दक्षिणी भाग मानवीय शरीर की तरह है, प्राप्त हुआ है। इस कलश जिसकी ऊंचाई 80 सेंटीमीटर, चौड़ाई 50 सेंटीमीटर है, मुख चौड़ा है और स्वरूप विहीन है। इसमें एक 30 से 40 वर्ष की आयु के पुरुष का ढांचा मिला है। ये ढांचा बैठने की मुद्रा में रखा हुआ है। इसके टखने नहीं काटे गए हैं। कब्र की वस्तुओं में टोटीदार पात्र जिस पर एक नाव जिसके लंबे चंपू का चित्र बना हुआ है रखा मिला है। यानी कि ये टोटीदार पात्र, नाव, लंबा चंप, नाव पर चंपू, तो इसका मतलब ये सामुद्रिक व्यापार के बारे में भी जानते थे। फ़िलहाल इस व्यक्ति के बारे में जानते हैं जो बैठी हुआ में दफ, दफनाया गया था और एक चौकोर पेटिका के रूप में, यूँ समझ लो ताबूत के रूप में दफनाया गया था। कहाँ? इनाम गाँव में।
ना
ठीक है ना? इस नाव के चित्र से आज हिंदुआ में उस विश्वास का स्मरण होता है। वे मानते हैं कि वर्तक की आत्मा को नाव में जल सागर पार करवाया जाता है, तभी वो स्वर्ग पहुँचती है। आपको पता है कि हम जो सीढ़ी ले जाते हैं, टिकटी सब ले जाते हैं, तो गाँव वाले क्या बोलते हैं?
यस।
नाव, नाव ले चलो, ठीक है ना। अब इसके बारे में क्या बात कह सकते हैं कि टांगड़े नहीं काटे गए तो इसका मतलब वो ऊंच स्तरीय व्यक्ति रहा होगा या सब पर बस्ती का शासक रहा होगा, ठीक है ना। किसी ऐसे सामूहिक सामाजिक समूह का सदस्य होगा जिसे समाधान का तरीका भी नहीं। दो तीन अर्थ निकल सकते हैं।
यस।
या तो कोई बाहर से आया होगा, बिन सामाजिक समूह का है, बाहर से आया होगा तो ऐसे दफना सकते हैं, या फिर वो समाज का नेतृत्व करने वाला व्यक्ति था, इस वजह से। वरना टांगड़े तो काट देते थे वो।
हाँ।
ताम्र पाषाणिक संस्कृति के क्षेत्र में विभिन्न स्थलों के फैलाव के अध्ययन से ये लगता है स्थल दो प्रकार के थे। एक वो जो क्षेत्रीय केंद्रों का प्रतिनिधित्व करते थे, दूसरे गांव गांव की बस्तियां। ये अंतर अथवा स्तरीकरण ताम्र पाषाण काल में किसी प्रकार की प्रशासनिक व्यवस्था के मौजूद होने की ओर संकेत करता है। इसके साथ साथ भिन्न भिन्न क्षेत्रों में मिली सुरक्षा दीवारें, खाया, अनाज के गोदाम, बांध, नहरें आदि सार्वजनिक व्यवस्थाओं को समग्र रूप से देखने से, इनाम गांव में मिली ना, समग्र रूप से देखने से, ठीक है ना, पता चलता है। हाँ हाँ बोला। हम्म हम्म हाँ, तो यहाँ देखिएगा तो मतलब इनाम गांव का हम व्यवस्था देखते हैं तो कम से कम एक प्रशासनिक व्यवस्था का पता तो चलता है। उत्तर हड़प्पा में हुए विकास के विस्तृत संदर्भ में देखने पर ताम्र पाषाणिक संस्कृतियां हड़प्पा संस्कृति के प्रभाव को आंशिक रूप से दर्शाती है। तथापि इन संस्कृतियों में अपने विशिष्ट क्षेत्रीय प्रभाव भी मौजूद थे। एक दूसरे के साथ व्यापारिक संपर्क और सांस्कृतिक संबंध के प्रमाण भी है। कायथ, मालवा, बनास, जोरवे, ठीक है ना, इन सबसे एक चीज का व्यापार। धातु का इस्तेमाल करने वाला खेतीहर समुदाय दूसरी सहस्राब्दी ईसा पूर्व के आसपास फैले, प्रथम सहस्राब्दी के लगभग अदृश्य हो गए। ठीक है, जो उत्तरकालीन जोरवे सात सौ ईसा पूर्व तक विद्यमान रहा। वजह इस पतन का संभावित कारण इन ताम्र पाषाण क्षेत्र की मिट्टी के नमूना के विश्लेषण पर आधार पर व्यक्त किया गया बढ़ती हुई खुश्की और मौसम के विपरीत परिस्थितियां। गोदावरी, ताप्ती और अन्य घाटियां की कई बस्तियां निर्जन हो गई। पांच तथा छह शताब्दियां के अंतराल के बाद पांचवी चौथी शताब्दी ईसा पूर्व में शहरीकरण के साथ फिर से बसना शुरू हुआ। ये अपन कुछ बातें हैं जो इन संस्कृतियां के बारे में आप, आपको मिलती है। ये ताम्र पाषाणिक संस्कृतियां हैं जो आपको पता चल गया होगा, ठीक है ना। दैमाबाद विशेष ध्यान रखेंगे, इनाम गांव विशेष ध्यान रखेंगे, कायथ ध्यान रखेंगे, ठीक है ना। इन सारी चीज़ों को आप ध्यान रखेंगे। इसके साथ ही इस वीडियो को आप पॉज कर दीजिएगा। खड़े होइए बेटा, लास्ट वाले, हाँ आप खड़े हो जाओ, कोई नहीं, लास्ट वाले को बैठा रहने दो।